Hello everyone, welcome to my new lecture, myself Manish. तो हम लोग न्यूक्लियर फिजिक्स पढ़ रहे हैं Bsc फाइनल ईयर वालों के लिए, जिसमें हम लोग रेडियो एक्टिविटी वाला चैप्टर स्टार्ट किए हुए हैं। ठीक है, ये तीसरा नंबर का लेक्चर होगा। इससे पहले वाले लेक्चर में हमने जो रेडियो विघटन का नियम है उसको हम लोगों ने एक्सप्लेन किया था। ठीक है, उसमें जो लास्ट में जो ग्राफ आया था उसको मैं पाँच पॉइंट में यहाँ पे डिस्कस कर दिया था। उसके बाद जो छठा, सातवां और आठवां पॉइंट है उसको मैं बोला था कि एक अलग लेक्चर में कंप्लीट कराऊंगा, जो कि ये वाला लेक्चर है। ठीक है, इसमें हम लोग तीन चीज़ का डिस्कस करेंगे। सबसे पहला हाफ लाइफ के बारे में समझेंगे, दूसरा उसके बाद मीन लाइफ या फिर एवरेज लाइफ भी बोल सकते हो उसको समझेंगे, और जो लास्ट में रहेगा वो सक्रियता या फिर एक्टिविटी। ठीक है, इन तीनों को यहाँ पे पूरा कंप्लीट समझेंगे। इसका बेसिकली इसका क्या होता है वो समझेंगे, उसके बाद इसका फार्मूला कैसे आता है वो यहाँ पे देखेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या देखेंगे हम लोग, हाफ लाइफ या फिर क्या बोल सकते हो अर्ध आयु काल। ठीक है, तो क्या होता है अर्ध आयु काल, तो नाम से ही समझ में आ रहा है अर्ध आयु काल मतलब क्या होगा, उसका जो समय है वो आधा हो जाएगा। किसका समय, तो अर्ध आयु काल में क्या होगा, मान लो कोई एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, उसमें कुछ नाभिकों की संख्या होगी, मान लो एक हज़ार नाभिक है उसमें, ठीक है, स्टार्टिंग में। उसके बाद क्या होगा, चूँकि रेडियो एक्टिव एलिमेंट है तो वो विघटन करना स्टार्ट करेगा कोई भी एक क्षय नितांक के अनुसार। उसके बाद क्या होगा, कुछ समय बाद उसमें जो नाभिकों की संख्या है वो कम होना स्टार्ट हो जाएगा। तो स्टार्टिंग में मान लो एक हज़ार नाभिक है, फिर कुछ समय बाद क्या होते जाएगा, कम होते जाएगा, कम होते जाएगा, आठ सौ, सात सौ, छः सौ ऐसे होते जाएगा। फिर एक समय ऐसा आएगा जब एक हज़ार नाभिक है तो वो पाँच सौ नाभिक में कन्वर्ट हो जाएगा, मतलब जस्ट आधा हो जाएगा। तो मान लो एक हज़ार से पाँच सौ होने में कुछ समय लगेगा, तो वो जो समय लग रहा है उसी को ही क्या बोलते हैं हम लोग, हाफ लाइफ बोलते हैं। मतलब यदि मैं अगर डेफिनेशन के रूप में लिखना चाहूँ तो कैसे लिख सकते हो, किसी भी रेडियो एक्टिव एलिमेंट के लिए अर्ध आयु काल वह समय होता है जिसमें मूल नाभिकों की संख्या का जस्ट आधा हो जाता है। ठीक है, मतलब जो मूल नाभिक में जितने नाभिक थे उस, उसकी संख्या जस्ट आधी हो जाएगी, तो जो आधी होने में जितना समय लग रहा है उसी को ही क्या बोलते हैं हम लोग, हाफ लाइफ बोलते हैं या फिर अर्ध आयु काल बोलते हैं। ठीक है, तो ये तो हो गए हमारे समझने के लैंग्वेज में। यदि इसको मैं फार्मूला के रूप में लिखना चाहूँ तो कैसे लिख सकते हो, तो उसको हम यहाँ पे देखते हैं। ठीक है, तो फार्मूला के रूप में जैसे लिखना है तो कैसे लिखोगे, तो जो इसके जो पिछले वाला जो लेक्चर था उसमें लास्ट में एक क्वेश्चन आया था। इक्वेशन कौन सा था, तो जो अविघटित बचे नाभिकों की जो संख्या थी उसका हम लोग फार्मूला निकाले थे। क्या आया था, n equal to N zero E की पावर माइनस लैम्डा टी। ठीक है, जहाँ पे n क्या था, तो कुछ समय बाद मान लो t के समय बाद जो नाभिक बचेंगे उसकी संख्या है, और एन जीरो क्या है, तो स्टार्टिंग में जब कोई विघटन स्टार्ट नहीं हुआ है, मतलब t इक्वल टू जीरो पर नाभिकों की संख्या है, और लैम्डा क्या है, तो क्षय नितांक या फिर क्षयांक बोल सकते हो या फिर डीके कांस्टेंट। ठीक है, और टी क्या है, अपना टाइम है। तो ये वाला फार्मूला से हम लोग क्या कर सकते हैं, इससे हम लोग कैपिटल टी मतलब अर्ध आयु काल का मान निकाल सकते हैं। अर्ध आयु काल को किससे शो करते हैं, कैपिटल टी से शो करते हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग समीकरण नंबर एक दे देते हैं, इसी का यूज़ करना है आगे। तो अभी मैं क्या बताया, अर्ध आयु काल में क्या होता है, सबसे पहले इसको कैपिटल टी से दर्शाते हैं। तो टी बराबर क्या हो जाएगा, कैपिटल टी हो जाएगा। तो अर्धायु काल में क्या हो रहा है, जो मूल नाभिकों की जो संख्या है वो जस्ट आधी हो जाती है। तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, मतलब कितनी नाभिक बच जाएगा, तो जो मूल नाभिक के पास जो नाभिक संख्या है उसकी जस्ट क्या हो जाती है, आधी हो जाती है। तो मैं ऐसा इसको लिख सकता हूँ, ठीक है। अब इस कंडीशन का यूज़ हम लोग यहाँ पे पुट कर देते हैं। तो इसको मैं बताऊँ, यहाँ पे पुट करूँगा तो क्या हो जाएगा, एन के जगह में क्या हो जाएगा, एन जीरो बाई टू, ठीक है। और इधर क्या है, एन जीरो ई की पावर माइनस लैम्डा टी के जगह में क्या लिख देंगे, कैपिटल टी, जो कि अर्धायु काल है, ठीक है। यहाँ से एन जीरो एन जीरो कट जाएगा, ये क्या बचेगा, वन अपॉइंट टू ई की पावर माइनस लैम्डा टी, ठीक है। तो ये एक समीकरण आ गया, इसको इसको याद रखना, ये थोड़ा सा आगे और यूज़ होगा, ठीक है। अब इसको थोड़ा और सॉल्व करते हैं। चूँकि इधर ई है, इसको मैं इधर ले आऊँगा तो क्या हो जाएगा, लॉगरिथमिक हो जाएगा, मतलब लॉग में चले जाएगा, या फिर बोल सकते हो दोनों साइड में लॉग लेने पर, दोनों साइड में लॉग लूँगा तो ये लॉग हो जाएगा और इधर लॉग और ई कट जाता है, ठीक है, ऐसा भी समझ सकते हो। तो ये हो जाएगा लॉग ई बेस पर क्या हो जाएगा, वन अपॉइंट टू, और ये हो जाएगा माइनस लैम्डा टी, ठीक है। अब यहाँ से देखो इसको थोड़ा सॉल्व कर सकते हैं, क्या हो जाएगा, लॉग के नियम से लॉग वन हो जाएगा और ये हो जाएगा माइनस लॉग टू और इधर हो जाएगा माइनस लैम्डा टी, ठीक है। लॉग वन का मान आप लोग को पता है क्या होता है, जीरो होता है, तो इसको मैं छोड़ सकता हूँ, जीरो है तो क्या बच जाएगा, माइनस लॉग ई बेस पर टू और इधर हो जाएगा माइनस लैम्डा टी। दोनों साइड से माइनस और माइनस काट सकता हूँ, ठीक है। उसके बाद क्या कर सकते हैं, हमको मान किसका चाहिए, कैपिटल टी का मान चाहिए। क्यों, क्योंकि ये अर्धायु काल है, इसे कहीं वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो बताओ वहाँ से मैं अगर कैपिटल टी का मान लिखना चाहूँ तो क्या हो जाएगा, लैम्डा को मैं नीचे ले आता हूँ तो ये हो जाएगा लॉग ई बेस पर टू और नीचे में क्या आ जाएगा लैम्डा। तो ये हमारा क्या फार्मूला आ गया, कैपिटल टी का फार्मूला आ गया, मतलब अर्ध आयु काल का फार्मूला आ गया, ठीक है। ये फार्मूला आपको जन्म जन्मांतर तक याद रखना है जब तक पढ़ाई कर रहे हो, ये बहुत जगह यूज़ होता है, ठीक है। इसी को दूसरे वर्जन में भी लिख सकते हो, कैसे, और करके टी बराबर लॉग ई बेस पर जो टू का मान है उसका मान आप लोग रख देना। क्या रखोगे, उसका जो मान होता है शून्य दशमलव छः नौ तीन, ये होता है, ठीक है। तो ये वाला फार्मूला को भी आपको हमेशा याद रखना है, ठीक है। तो इस तरीके से इस फार्मूला को आप लोग जनरेट कर सकते हो। डायरेक्ट इसको याद रखना है, यदि आपको याद नहीं आता तो आप लोग यहाँ से निकाल सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा नोटिस करो, इसको दे दो इक्वेशन नंबर तीन, इसको दे दो इक्वेशन नंबर चार, ठीक है। यहाँ पे से एक चीज़ नोटिस कर सकते हो, यहाँ पे क्या समझ में आ रहा है, टी जो है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है किसके, लैम्डा के। तो ये भी आपको पता होना चाहिए, मतलब जैसे जैसे लैम्डा का मान हम लोग बढ़ाते जाएंगे, टी का मान क्या होते जाएगा, डिक्रीज होते जाएगा। इसको आप लोग ऐसे समझ भी सकते हो एग्जाम्पल से। मान लो कोई एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट ए है, ठीक है, इसका अर्धायु काल मान लो चार घंटा है समझ लो, ठीक है। चार घंटा में क्या हो जाती है, ये जस्ट हाफ हो जाती है। मान लो इसका स्टार्टिंग में नाभिकों की संख्या एक हज़ार है, तो चार घंटा बाद इसका चार घंटा इसका हाफ लाइफ है, टी का मान है। और डीके रेट क्या होगा, मान लो कुछ डीके रेट है, जैसे कि अपना कुछ भी समझ लो, जैसे कि एक्स मान लो, ठीक है। तो चार घंटा बाद क्या हो जाएगा, जस्ट हाफ हो जाएगा, मतलब पाँच सौ हो जाएगा। मान लो कहीं दूसरा नाभिक बी है, उसका डीके रेट क्या है, लेमडा, वो इससे ज़्यादा है, टू एक्स है मान लो, ठीक है। तो इस ये लेमडा क्या होता है, कितना जल्दी विघटन हो रहा है उसका मान हो रहा है। तो ये एक्स में विघटन हो रहा है, एक्स ऐसे एक्स मत मानो, इसको कुछ अंक ले लो, जैसे कि ये पाँच नाभिक का विघटन हो रहा है प्रति मिनट, ऐसे समझ लो, ठीक है। तो ये लेमडा का मान हो गया, मान लो इसको पाँच है तो इसको चार घंटा लग रहा है पाँच सौ होने में। उसी अगर अगर मैं लेमडा का मान बढ़ा दूँ, लेमडा को मैं दस ले लूँ, मतलब ये जल्दी जल्दी विघटन हो रहा है इसके मुकाबले में, ये तो प्रति मिनट पाँच ही विघटन कर पा रहा है और ये प्रति मिनट दस विघटन कर पा रहा है, तो इसको क्या है, कम समय लगेगा, जल्दी जल्दी विघटन करेगा ना भाई, तो पाँच सौ, ये पाँच सौ होने में इसको कम टाइम लगेगा, तो कितना हो जाएगा, ये जस्ट डबल है तो चार दूनी आठ, इसको आठ आवर लगेगा। तो यहाँ से देख सकते हो लैम्डा का मान यदि मैं कम कर रहा हूँ तो समय ज़्यादा लग रहा है, लैम्डा का मान यदि मैं ज़्यादा कर रहा हूँ तो समय मतलब अच्छा नहीं यहाँ पे उल्टा हो गया ना, ये लैम्डा का मान दस कर रहा हूँ मतलब जल्दी जल्दी विघटन हो रहा है, तो इसको पाँच सौ होने में कम समय लगेगा, मतलब दो आवर लगेगा, ठीक है। यहाँ पे लैम्डा का मान मैं यदि कम कर रहा हूँ तो समय ज़्यादा लग रहा है, लैम्डा का मान यदि मैं ज़्यादा कर रहा हूँ तो समय कम लग रहा है। सेम ये रिलेशन यहाँ पे भी बोल रहा है, मतलब यहाँ से एक दूसरे से क्या है, ये व्युत्क्रमानुपाती है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। एग्जाम्पल से भी समझ सकते हो, ये समझा दिया हूँ, यदि समझ में नहीं आया होगा तो डायरेक्ट यहाँ से फार्मूला से भी समझ में आ रहा है, टी इसके बटा में है तो ये क्या हो जाएगा, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा। तो ये आपको प्रॉपर्टीज इसको याद रखना है। इसके बाद ये जो टी का मान है, इसका एक और प्रॉपर्टी होता है, क्या प्रॉपर्टी होता है, ये कैरेक्टरिस्टिक गुण होता है, कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टीज़ होता है। मतलब कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टीज़ होता है, इसका मतलब क्या है, अलग अलग पदार्थों के लिए, अलग अलग रेडियो एक्टिव पदार्थ के लिए अलग अलग मान होता है। मान लो यूरेनियम है तो इसके लिए टी का मान अलग होगा, मान लो एक्टिनियम है तो इसके लिए टी का मान अलग होगा, मान लो रेडॉन है तो उसके लिए भी टी का मान अलग अलग होगा। मतलब अलग अलग पदार्थों के लिए टी का मान अलग अलग होता है, अलग अलग पदार्थों के लिए अर्धायुकाल का मान अलग अलग होता है। लेकिन सेम पदार्थ के लिए इसके पूरे विघटन होने तक जो टी का मान रहेगा वो सेम रहेगा। एक ही पदार्थ के लिए टी का मान सेम रहेगा, लेकिन अलग अलग पदार्थों के लिए टी का मान अलग अलग होता है, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टीज़ या फिर लाक्षणिक गुण, ये भी बोल सकते हो। तो ये हो गया पूरा कंप्लीट टी का बारे में, ठीक है। एक फार्मूला और निकाल सकते हो चाहो तो, कई बार एग्जाम में वो फार्मूला भी दे देगा तो आप लोग कंफ्यूज नहीं होना है। क्या फार्मूला, तो यहीं पर से निकाल सकते हो। देखो देखो क्या हुआ, ये जो इक्वेशन है फर्स्ट वाला, वहाँ से एक चीज़ नोटिस कर सकते हो, उसको बताओ मैं ऐसे लिख सकता हूँ, ये है ई की पावर माइनस लैम्डा टी, ठीक है। तो देखो यहाँ से मैं एन जीरो को नीचे ले आता हूँ, तो ये कुछ इस टाइप से हो जाएगा। और यहाँ पे एक काम करता हूँ मैं, ऊपर में कैपिटल टी का गुणा कर देता हूँ, तो नीचे में भी क्या करना पड़ेगा, कैपिटल टी का मेरे को भाग करना पड़ेगा, ठीक है। मतलब ऊपर नीचे में कैपिटल टी टी का मैं क्या कर दिया, गुणा कर दिया। अब देखो यहाँ से क्या हो जाएगा, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ अलग, ये तो इसके घात, ये घात में है ना, ई के घात में है मतलब, ठीक है, तो ऐसे लिख सकता हूँ मैं। अब यहाँ पर से इसका वैल्यू हम लोग के पास है, क्या वैल्यू है, तो यहाँ पर से निकाल सकते हैं समीकरण दो से। देखो ई की पावर माइनस लैम्डा टी का मान क्या है, वन अपान टू है, तो इसके जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, सीधा वन अपान टू, और ये हो जाएगा टी कैपिटल टी। तो ये भी एक फार्मूला होता है, ठीक है, इसको भी आप लोग याद कर सकते हो, ठीक है। वन अपान टू के घात में क्या हो जाएगा कि small T upon capital T. तो ये हो गया पूरा टी के बारे में। अब इसके बाद बात करते हैं मीन लाइफ क्या होता है या फिर एवरेज लाइफ क्या होता है, हिंदी में क्या बोलोगे, औसत आयु काल। तो अब बात करते हैं फिर हम लोग सेकंड पॉइंट जो कि है मीन लाइफ या फिर एवरेज लाइफ, ठीक है। हिंदी में क्या बोलते हैं इसको, औसत काल या फिर औसत या फिर माध्य काल, ये बोल सकते हो, ठीक है। तो देखो ये भी नाम से ही समझ में आ रहा है, माध्य या फिर औसत आयु काल क्या होगा। तो मान लेते हैं कोई एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, उसमें क्या होगा, बहुत सारे नाभिक होंगे और सभी नाभिकों का कुछ ना कुछ क्या होगा, कुछ कुछ समय होगा जिसमें वो पूरा पूरा विघटन होगा। मतलब जैसे ऐसे समझ सकते हो, मान लो कोई एक रेडियो एक्टिव ये क्या है, नाभिक है, मतलब एलिमेंट है, ठीक है। अब इसमें क्या है, बहुत सारे नाभिक हो सकते हैं, बहुत सारे एटम होंगे, अब एटम होंगे तो बहुत सारे नाभिक भी होंगे, ठीक है। तो इस नाभिक के बारे में बात करें तो इसका कुछ इसका कुछ मतलब विघटन दर होगा, जिससे क्या होगा, वो विघटित होना स्टार्ट होगा और पूरा पूरा विघटित होगा, इस नाभिक के बारे में बात कर रहे हैं तो, ठीक है। और ये होगा, इसका फिर विघटन होगा, ये भी इसका कुछ औसत का मतलब इसका भी कुछ काल होगा जिसमें पूरा पूरा विघटन होगा, ऐसी सेम इसका भी, मतलब हर एक नाभिक का क्या होगा, एक समय होगा जिसमें वो पूरा तरह पूरी तरीके से विघटित हो जाएगा, ठीक है। तो अभी हम लोग को इसका पूरा पदार्थ का हम लोग को औसत लेना पड़ेगा, तभी तो हम लोग इस पूरे रेडियो एक्टिव पदार्थ का हम लोग औसत आयु काल जान पाएंगे कि ये पूरा पूरा विघटन कब होगा, ठीक है। जैसे आप लोग ने पढ़ा होगा ना छोटी कक्षाओं में, जैसे कि हम लोग माध्य कब लेते हैं, मान लो आपके क्लास में दस व्यक्ति हैं, दस में से मैथ्स में मान लो सबको नंबर मिला कोई भी टेस्ट में, किसी को पचास मिला, किसी को अस्सी मिला, किसी को नब्बे मिला, किसी को दस मिला, किसी को बीस मिला, और ऐसे दस हैं तो हमको टोटल मैं बोलूँगा कि आपको उस क्लास के मैथ्स में कितने एवरेज आए हैं आप बताओ। तो क्या करते हैं, जो भी आया हुआ है उसको जोड़ देते हैं, प्लस जितने संख्या है उसको उसमें डिवाइड कर देते हैं, फिर हमारे पास क्या निकल जाता है, एवरेज निकल जाता है, माध्य निकल जाता है। सेम काम यहाँ पे भी करेंगे। यहाँ पे बहुत सारे नाभिक हैं, सभी का क्या है, कोई नाभिक जल्दी विघटित हो जाता है, कोई नाभिक बहुत लेट से विघटित होता है, कोई नाभिक मीडियम रेंज में विघटित हो रहा है। तो हम लोग को पूरे उस रेडियो एक्टिव पदार्थ का अगर हमको विघटन समय चाहिए, पूरा औसत चाहिए, तो क्या करना पड़ेगा, सभी का हम लोग को जोड़ के उसको संख्या को डिवाइड करना पड़ेगा, उसका माध्य लेना पड़ेगा, तभी तो हम लोग उस पूरे रेडियो एक्टिव पदार्थ का क्या कर पाएंगे, माध्यकाल निकाल पाएंगे, ठीक है। तो बस यही यहाँ पे भी करने वाले हैं। तो माध्यकाल समझ में आया या फिर मीन लाइफ समझ में आया कि वो जो रेडियो एक्टिव पदार्थ है वो कब तक सर्वाइव कर पाता है, वो विघटन होना स्टार्ट होते होते जाएगा, एक समय ऐसा आएगा जब वो पूरा पूरा विघटन हो जाएगा। खैर एक्चुअली में ऐसा कोई समय नहीं आता, वो अनंत समय, अनंत समय तक विघटित होते रहता है, ऐसा समझ सकते हो, ठीक है। तो यहाँ तक समझ में आ रहा है। तो हमको क्या करना पड़ेगा, मीन लाइफ लेना पड़ेगा, उसका सबका एवरेज लेना पड़ेगा। तो यदि इसका फार्मूला लिख, लिख, लिखना चाहो तो कैसे लिख सकते हो, औसत आयु क्या हो जाएगा इसका फार्मूला, कुल नाभिकों, कुल नाभिकों की आयु काल का, आयु काल का योग। सभी जो अलग-अलग नाभिक है उनके जो आयु काल है उसका हम लोग योग कर देंगे, बटा क्या करेंगे, जितने भी नाभिक है उसकी संख्या को डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ पे मैं क्या लिख दूंगा, कुल नाभिकों की, कुल नाभिकों की संख्या, ऐसे निकालते हैं ना एवरेज, तो यहाँ पे भी सेम वही काम करने वाले हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा औसत आयु या फिर मीन लाइफ का फार्मूला, ठीक है। तो यहाँ तक समझ में आ गया। अब देखो जो औसत, औसत आयु है ना, इसको हम लोग टाउ से शो करते हैं, ठीक है। अब देखो इसको मैं चाहूँ तो पूरा फार्मूला निकाल के बता सकता हूँ, जैसे इसके पिछले वाला जो हाफ लाइफ में बताया था, लेकिन आप लोग क्या करो, मान लो जब भी आएगा क्वेश्चन तो दो नंबर में आएगा, तो आप थोड़ा सा डेफिनेशन लिख देना, थोड़ा सा उसको एक्सप्लेन कर देना, एक्चुअली में है क्या, फार्मूला लिख देना, और एक दो फार्मूला बता रहा हूँ डायरेक्ट उसको आप लोग लिख देना, तो दो नंबर के लिए वो सफिशियंट है, ठीक है। यदि चार नंबर में आता है या छः नंबर में आएगा तो इसको बस नहीं देगा, इसके साथ में अर्धायु काल को भी देगा और जो एक्टिविटी है उसको भी देगा, ठीक है, तभी वो छः नंबर का लाइक क्वेश्चन होगा। तो मैं पूरा निकाल के नहीं बता रहा हूँ और मैं डायरेक्ट फार्मूला बता रहा हूँ कि क्या इसका फार्मूला आता है, ठीक है। तो जो औसत आयु का जो फार्मूला आता है टाउ बराबर, वो आता है वन अपान लैम्डा। तो इसको आप लोग डायरेक्ट याद रखो, ठीक है। देखो ये जो टाउ है यहाँ पे भी क्या आ रहा है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल लैम्डा आ रहा है, मतलब टाउ भी एक हिसाब से क्या है, टाइम ही है। जैसे अर्धायु काल था वो भी एक समय था, अर्धायु काल में क्या हो रहा था, वो नाभिक की संख्या का जस्ट आधा हो रहा था, कितने समय में हो रहा था उसकी बात कर रहे थे, है ना। यहाँ पे ये पूरा पूरा विघटन कब होगा उसके बारे में बात कर रहे हैं, तो एक हिसाब से ये भी समय ही है, और समय उसमें क्या हो रहा था, लैम्डा का व्युत्क्रमानुपाती हो रहा था, तो ये भी समय इसमें भी क्या होगा, लैम्डा का व्युत्क्रमानुपाती होगा, ठीक है। तो ये फार्मूला होता है, यहाँ से ऐसे समझ सकते हो। अब देखो यहाँ पे एक और फार्मूला हम लोग जनरेट कर सकते हैं, जो इसके पहले वाला जो फार्मूला आया था उसी से ही। देखो क्या आया था फार्मूला, टी बराबर ये आया था शून्य दशमलव छः नौ तीन बटा लैम्डा, ये फार्मूला आया था अर्धायु काल का, ठीक है। तो यहाँ से देखो वन अपान लैम्डा की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, मतलब ये वन अपान लैम्डा हो गया, इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ ना, ये वन अपान लैम्डा ऐसे करके इंटू में, ठीक है। वन अपान लैम्डा की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, टाउ लिख सकता हूँ। तो सीधा टी बराबर क्या हो जाएगा, शून्य दशमलव छः नौ तीन टाउ, ठीक है। तो ये एक रिलेशन होता है, इसको याद रखना। मतलब हाफ लाइफ जो है टाउ का मतलब औसत काल का शून्य दशमलव छः नौ तीन गुना होता है, ऐसा समझ सकते हो, ठीक है। तो ये समझ में आ गया। तो ये बेसिकली दो फार्मूला है, इसको बस याद रखो, फिर ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो देखो अब अब बात करते हैं सक्रियता के बारे में, एक्टिविटी के बारे में, ठीक है। तो क्या है, इसको पहले से समझ चुके होगे तुम लोग। मैंने क्या बताया था स्टार्टिंग में, इसका जो पिछला वाला जो लेक्चर था, कोई भी रेडियो एक्टिव क्या होता है, एक विघटन दर से ही वो विघटित होता है, ठीक है। तो विघटन की जो दर को हम लोग कैसे लिखे थे, D N upon D T से। तो बस ये जो फार्मूला है इसी को ही क्या बोलते हैं हम लोग, सक्रियता बोलते हैं या फिर एक्टिविटी बोलते हैं, ठीक है। ले, ए, उसको, उसको किससे दर्शाते हैं और ए से। तो ए इक्वल टू क्या हो जाएगा, D N upon D T, ठीक है। और इसका मात्रा क्या होता है, बस यही फार्मूला है, ठीक है, इसमें ज़्यादा कुछ और नहीं है। मतलब कोई जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट है कितने विघटित विघटन की दर से विघटित हो रहा है उसी को क्या बोलते हैं, सक्रियता बोलते हैं, ठीक है। मान लो किसी के विघटन होने की दर कम है तो वो कम सक्रिय होगा, मान लो किसी विघटन होने की दर ज़्यादा है तो ज़्यादा सक्रिय होगा, जल्दी विघटित हो जाएगा, बस यही है, ठीक है। नाम से समझ में आ रहा है अभी। तो इसका मात्रक क्या होता है, तो इसका जो मात्रक होता है वो होता है क्यूरी, ठीक है। और एक क्यूरी बराबर क्या होता है, तो इसका जो मान होता है तीन दशमलव सात गुणा दस की घात दस विघटन प्रति सेकेंड, विघटन प्रति सेकेंड, ठीक है, ये वैल्यू होता है। इसका एक और मात्रक भी होता है जो कि है रदरफोर्ड, ठीक है। रदरफोर्ड और एक रदरफोर्ड बराबर कितना होता है, तो दस की घात छः विघटन प्रति सेकेंड, विघटन प्रति सेकेंड। तो ये हो गया पूरा कंप्लीट हम लोग का सक्रियता के बारे में। जैसे मान लो कोई दो पदार्थ हैं, उसका सक्रियता ए वन है और उसका एक और पदार्थ लेते हैं, दो पदार्थ ले रहे हैं तो एक का ए वन है दूसरे का ए टू है, तो उसको जब कंबाइन कर देंगे तो उसका सक्रियता कैसे लिखेंगे, तो उसका जो सक्रियता है ना दोनों को जोड़ देंगे, तो A one plus A two ऐसे करके लिखते जाएंगे। मान लो और दो और बहुत सारे पदार्थ हैं तो सबको क्या करेंगे, जोड़ देंगे। तो ये जो इसका जो मान आता है ना वो lambda one N one lambda two N two plus और फर्दर जो भी वहाँ पे एलिमेंट रहेंगे वो सबका यहाँ पे ऐसे जोड़ते जाते हैं, ठीक है। तो ये बस एक छोटा सा और फार्मूला था। तो आई होप आपको पूरा पूरा समझ में आ गया होगा। छोटा छोटा ही क्वेश्चन आएगा इसमें से आएगा तो दो दो नंबर के लाइक में, और मेन इन तीनों में सबसे जो पहला बताया ना हाफ लाइफ वाला वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आपको पूरा पूरा समझ में आ गया होगा आई होप. तो पसंद आया होगा तो LIKE SHARE और SUBSCRIBE जरूर करना। मिलेंगे फिर नेक्स्ट लेक्चर में। THANK YOU, bye bye.